पिछले एक महीने से किसान सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल किए जाने को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। इधर सरकार ने भी सोयाबीन को समर्थन मूल्य पर खरीदने का निर्णय कर लिया है। इस बीच मध्य प्रदेश के कई भागों में सोयाबीन की कटाई शुरू हो चुकी है। सोयाबीन की नई फसल काटने के पश्चात मंडी में इसकी आवक धीरे धीरे बढ़ने लगी है। व्यापारियों एवं कृषि जानकारों के अनुसार कृषि उपज मंडियों में सोयाबीन की बम्पर आवक पंद्रह दिन के बाद होने लगेगी। नई नई एवं पुरानी सोयाबीन के भाव में अंतर दिखाई दे रहा है। फिलहाल 10 परसेंट से लेकर 28 परसेंट नमी वाला सोयाबीन मंडियों में पहुंच रहा है। सोयाबीन की कटाई के ठीक एक महीने पहले किसानों ने सोयाबीन के भाव बढ़ाने को लेकर आंदोलन शुरू कर दिया था। किसानों ने जानकारों की सलाह ली और सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल किए जाने की मांग रखी, लेकिन इस आंदोलन का ज्यादा असर नहीं पड़ा। इस आंदोलन का सिर्फ इतना ही असर पड़ा कि सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी करने के लिए राजी हो गई। हालांकि इसके पहले ही सरकार ने तीन राज्यों में समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी का फैसला कर लिया था। आंदोलन के बाद मध्य प्रदेश में भी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन को खरीदने का फैसला किया। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में सोयाबीन को सरकारी स्तर पर चार हजार आठ सौ बानवे रुपये प्रति क्विंटल में खरीदा जाएगा। कृषि उपज मंडियों में अब पुरानी सोयाबीन के साथ साथ नई सोयाबीन की आवक बढ़ने लगी है। एमपी की प्रमुख कृषि उपज मंडी इंदौर एवं उज्जैन में नई सोयाबीन की आवक बढ़ने लगी है। सोयाबीन प्लांट संचालक आमतौर पर 15 परसेंट नमी वाला सोयाबीन खरीदने हैं। इस समय मंडी में जो नया सोयाबीन आ रहा है उसमें 18 से 28 परसेंट तक की नमी है। पुराना सोयाबीन 10 परसेंट की नमी वाला रहता है। सोयाबीन प्लांट नीमच लाइन में नया 15 परसेंट नमी वाले के भाव चार हजार चार सौ पचहत्तर रहा, जबकि पुराना 10 परसेंट नमी वाला चार हजार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव ऑफर किए गए। इंदौर लाइन के सोयाबीन प्लांट 10 परसेंट नमी वाला चार हजार सात सौ रुपये के भाव ऑफर किए गए। इधर किसान वर्ग गीला सोयाबीन बेच रहे। किसानों का मानना है कि समर्थन दाम तक रुकेंगे जब तक पाँच किलो तक उपज सूख न जाए। ऐसे में इस समय के बिक्री भाव फायदा देते नजर आ रहे हैं। किसानों की सोयाबीन के छह हजार रुपये भाव करने की मांग पर कोई प्रतिक्रिया अब नहीं है। इधर सोयाबीन प्लांट की डीओसी की डिमांड जीरो, मौसम गर्म होने के साथ आवक दबाव वाली होने से भाव में किसी भी प्रकार की तेजी नहीं बताई जा रही है। इधर व्यापारियों का यह भी मानना है कि समर्थन मूल्य पर खरीदी शुरू होते ही भाव में तेजी आने की उम्मीद है। Bureau report, market times TV.